तो welcome है गाइस, दोस्तों नमस्कार है आप सभी का। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं political science honours DSE paper 4A के बारे में। DSE paper 4A में आपको foreign policies of major power in 21st century पढ़ना होता है। इसमें यानी कि विश्व में जितने भी शक्तिशाली देश हैं उन सभी के बारे में हमको जानना होता है इस पेपर में, ठीक है। एंड अगर आप DSE paper B रखे हैं तो उसमें आपको भारत में संघवाद पढ़ना होगा, फेडरलिज्म इन इंडिया। उसका क्वेश्चन पेपर का वीडियो अलग से बन चुका है, आप जा करके देख सकते हैं। इसमें हम लोग बात करने वाले हैं foreign policies major power in 21st century. तो आइए देखते हैं, जिन दोस्तों का भी क्वेश्चन पेपर होगा, चाहे आप किसी भी विश्वविद्यालय में पढ़ाई करते हो, ठीक है, क्वेश्चन डेफिनेटली इसी टाइप से पूछे जाएंगे। अब आइए देखते हैं। तो पहला प्रश्न है ऑब्जेक्टिव टाइप का है। इसमें पूछा गया है कि निम्न में से कौन कारक विदेशी नीति को प्रभावित करता है। ऑप्शन ए है भौगोलिक अवस्थिति यानी कि ज्योग्राफिकल लोकेशन, ऑप्शन 2 है दलीय व्यवस्था यानी कि पॉलिटिकल सिस्टम, ऑप्शन 3 है अर्थव्यवस्था और ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, ऑल ऑफ these, ठीक है। किसी भी देश को जो अट्रैक्ट करता है विदेशी नीति, प्रभावित करता है, वह इन तीनों चीज़ों पे डिपेंड है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा बी है, पंचशील हस्ताक्षर हुआ था 1965 में, यह किन किन दो देशों के बीच में हुआ था? तो यह हुआ था भारत और चीन के बीच। उस समय भारत के प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। ऑप्शन 2 इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं। सी है, चीन ने भारत पर अचानक आक्रमण कर दिया था। हम लोग बोल रहे थे कि भारत चीनी भाई भाई, और चीन लोगों ने हम लोगों पे कर दिया ठाई ठाई, ठीक है। उस समय थे भारत के प्रधानमंत्री वही पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। और समय था 24 अक्टूबर 1962 का दिन था जब उन लोगों ने हम पे वार कर दिया। यही एक युद्ध है जिसने भारतीयों को हार हुई है, बाद बाकी सभी युद्ध हम लोगों ने जीता है, ठीक है। डी नंबर है, नई विश्व व्यवस्था शब्दावली का अर्थ क्या है? What was mean by the term new world order, ठीक है। तो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर शब्दावली का अर्थ क्या है? ये इसका अर्थ होता है वैश्वीकरण, यानी कि ऑप्शन 4 हो जाएगा, वैश्वीकरण का नया युग और न्यू एरा ऑफ ग्लोबलाइजेशन, ठीक है। ई नंबर क्वेश्चन है कि OECD का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसको जान लीजिए। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक कोऑपरेशन क्या होता है ये डी से भूल गए, ठीक है। इसी तरह कुछ है। और पूछा है कि OECD का जो मुख्यालय है वह कहाँ पे है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इकोनॉमिक आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, डेवलपमेंट है, ठीक है। इकोनॉमिक क्या बोले थे, organisation of economic corporation development, ठीक है, एंड डेवलपमेंट पूरा नाम है। और इसका मुख्यालय है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। अगर कभी गए तो आपको ज़रूर वीडियो देंगे, इसका हेडक्वार्टर भी जाएंगे तो, ठीक है। चौथा नंबर है क्वेश्चन आपका। चौथा नंबर क्या बोल रहा हूँ यार, आप लोग आते हैं तो मैं थोड़ा, चलिए एफ नंबर है क्वेश्चन, आर्कटिका एम कृत्रिम उपग्रह है एक, ठीक है, इसको किस देश ने लॉन्च किया था? तो इस अस्टल को जो लॉन्च किया गया था यह किया गया था आपका फ्रांस के द्वारा, फ्रेंच हो जाएगा इसका right option. G number question है, किस घटना के समय सोवियत संघ ने संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत का समर्थन किया? तो वह समय था आपका गोवा मुक्ति संघर्ष 1961। इसमें क्या हुआ था, जितने भी पुर्तगाली लोग थे उन सभी को बाहर कर दिया गया था गोवा से, और भारत का फिर से शासन आ गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि ब्रह्मोस एक संयुक्त सहकार्य है, एक मिसाइल है ब्रह्मोस, आप सभी नाम होगा। यह जो है दो देश भारत और रूस की दो नदियों के नाम पर रखा गया है। ब्र से आपका ब्रह्मपुत्र हो जाएगा और हो से रूस का कोई नाम है, क्या नाम था जी नदी का, ब्रह्मोस, ब्रह्मपुत्र और कुछ इसी तरह का नाम है ओस करके, ठीक है। तो लास्ट में उसका ब्र से शुरू होता है और उसका ओस से शुरू होता है, तो भारत और रूस इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर कि EX, इसको एक्स शक्ति बोलते हैं। X Shakti is a joint military exercise किन दो देशों के बीच होता है? तो यह होता है आपका एक्स शक्ति मिलिट्री जो सैन्य अभ्यास होता है भारत और फ्रांस के बीच में होता है। ऑप्शन 3 राइट हो जाएगा। जे नंबर क्वेश्चन है, रूस के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है? तो रूस के वर्तमान प्रेजेंट प्रेसिडेंट है आपका रसिया के व्लादिमीर पुतिन, ठीक है, व्लादिमीर पुतिन, ये हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे अब आते हैं क्वेश्चन सभी बड़े बड़े, इसको आपको रिटर्न करना होता है। तो इसमें क्वेश्चन नंबर पहला है रिटर्न करने वाला में, विदेश नीति के विभिन्न निर्धारक तत्वों की विवेचना करें। Discuss the various determinants of foreign policy. 3 number है आपका, किसी देश की शक्ति को निर्धारित करने वाले कारकों की विवेचना करें। Discuss the factors determining the power of a country. Next है आपका क्वेश्चन नंबर 4, अमेरिकी अमेरिका की विदेश नीति के वर्तमान मुख्य मुद्दों की विवेचना करें। Discuss current major issue of American foreign policy. एक चीज़ मैं बता देता हूँ दोस्तों, वह सारा कुछ आपका एग्जाम में काम दे देगा, ठीक है। एक ही क्वेश्चन मतलब एक फॉर्मेट बताऊंगा, उसी के अकॉर्डिंग आपका जब पूरा पूरा पेपर पार लग जाएगा। पहले मैं क्वेश्चन को पढ़ लेता हूँ, उसके बाद बताऊंगा। 5 नंबर है, फ्रांस की विदेश नीति के प्रमुख मुद्दों की व्याख्या करें। Describe the major issue of foreign policy of French. Next है आपका क्वेश्चन नंबर 6, व्लादिमीर पुतिन के कार्यकाल में रूस की विदेश नीति की व्याख्या करें। एंड 7 नंबर क्वेश्चन है, चीन की विदेश नीति की मुख्य विशेषताओं की विवेचना करें। Discuss the main features of Chinese foreign policy. 8 number question है और अंतिम क्वेश्चन है, अमेरिका की जो है यानी कि अमेरिकी विदेश नीति की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें। Describe the main features of American foreign policy. अब मैं बताना चाहूँगा जितने भी विदेश नीति वाले क्वेश्चन होते हैं, सबसे पहले आपको पॉइंट नंबर 1 लिखना है आर्थिक नीति, दूसरा लिखना है आपको पॉइंट नंबर 2 में सामाजिक नीति, तीसरा लिखना है आपको सांस्कृतिक नीति, चौथा लिखना है आपको भौगोलिक नीति, ठीक है। इस तरह से 4 पॉइंट बना दीजिए, आर्थिक, सामाजिक और एक दे दीजिए राजनीतिक नीति, 5 पॉइंट हो गया, ठीक है। आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, भौगोलिक और सांस्कृतिक, ये आपके 5 पॉइंट लिख दीजिए। उसके बाद पूछता है किसी देश के स्पेशल, तो वहाँ पे 2 नीतियों को लिखिए। अगर वह देश ज़्यादा आपका प्राइवेट है, जैसे कि अमेरिका, सब कुछ वहाँ पे प्राइवेट है, तो उसको दीजिए आप लोग कि वह देश निजीकरण या पूंजीवादी देश है, पूंजीवादी सिद्धांत को बता दीजिए। और जब रूस जैसे देशों को दे दिया जाता है तब वहाँ पे साम्यवादी सिद्धांत को बताइए। और जब भारत जैसे देशों को दे देता है तब यहाँ पे आपको मिश्र व्यवस्था जो होता है, हम लोग भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, तो यहाँ पे मिश्रित अर्थव्यवस्था के बारे में बता दीजिए। इतना चीज़ अगर आप लिख देते हैं ना किसी भी क्वेश्चन में, तो मैं सच बता रहा हूँ आपको 60% टू 80% मार्क्स उस स्पेसिफिक नंबर में आ जाएंगे, ठीक है। क्योंकि मेरे ग्रेजुएशन में इसी टाइप के मार्क्स आए हैं, मैंने पॉलिटिकल साइंस को अच्छे से, बहुत ही अच्छे ढंग से पढ़ा है, इसलिए मैं इस सब्जेक्ट में थोड़ा बता ही सकता हूँ आपको। भले दूसरा सब्जेक्ट नहीं बता पाऊँ, लेकिन पॉलिटिकल साइंस को ज़रूर ही आपको बता सकता हूँ। तो इसके बाद अगर आपको किसी भी अदर सब्जेक्ट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए, आप इसके बाद अंतिम सेमेस्टर है तो इसके बाद या तो आप एमए करेंगे या फिर बीएड वगैरह करेंगे या फिर आप पढ़ाई छोड़ देंगे, 3 में से एक ही चीज़ करेंगे। तो अगर आपको करना है तो क्वेश्चन पेपर देख सकते हैं, एमएड बीएड जितना भी होता है इन सभी के अपलोडेड किए जाते हैं, MA, MCom, MSc, BEd, DElEd sir एक कुछ। उसके बाद साथ ही जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं, एसएससी, रेलवे से लेकर यूपीएससी तक के सभी क्वेश्चन पेपर अपलोडेड होते हैं, तो सब्सक्राइब कर लें, ना जाने किस दिन मैं आपके काम आ जाऊं। एंड बेस्ट ऑफ लक, अच्छे से एग्जाम दें। कुछ भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you.